आज जो मैं laddu बना रहा हूँ सर्दियों के लिए ख़ास है। इसमें बहुत सारे पौष्टिक तत्व भरे हुए हैं, जैसे vitamin, protein, fibre, iron, calcium, folate, इस तरह के पौष्टिक तत्व से भरा हुआ है। एक laddu आप खा लेंगे तो पूरे दिन थकान, कमजोरी, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द में आराम मिलेगा। बहुत ही हेल्दी laddu है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसमें हम गुड़ भी डालेंगे। गुड़ में काफ़ी मात्रा में आयरन, कैल्शियम और विटामिन होता है, जो हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है laddu.
नमस्कार, Vaishnavi Easy Cooking में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए अच्छी सी रेसिपी लाई हूँ, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे अपील कर रहा हूँ, प्लीज़ यदि हमारी वीडियो आप सबको ज़रा से भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हमारी नई नई रेसिपी के नोटिफिकेशंस आप सबको मिलते रहें। और एक लाइक ज़रूर देना भूलना मत।
आज का laddu मैं अलसी से बनाऊंगी और गोंद भी डालूंगी। मैं डेढ़ सौ ग्राम अलसी ली हूँ। इसे मैं भून लूँगी धीमी आंच पर। थोड़ा सा भारी तले के कढ़ाई लेकर भूनें ताकि ये जले ना। लगातार चलाते हुए इसे भूनेंगे। अलसी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसमें vitamin, omega three fatty acid और अधिक मात्रा में इसमें फाइबर भी पाया जाता है। फाइबर की वजह से पेट की प्रॉब्लम दूर होती है, डाइजेशन में बहुत फ़ायदा करती है ये अलसी। और इसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। इसमें चटकने की आवाज़ आने लगती है। जब ये चटकने की आवाज़ थोड़ा कम हो जाए ना, तभी इसे उतार लेंगे हम। देखिए इसमें आवाज़ कैसे आ रही है, इस तरीके से आवाज़ आती है। और ये आवाज़ जब थोड़ा कम होगी तभी उतार लेंगे, नहीं तो जल जाएगी। अलसी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसकी तासीर गर्म होती है, इसलिए लोग सर्दियों में खाते हैं। इसे मैं निकाल ले रही हूँ और इसी कढ़ाई में मैं घी डाल ले रही हूँ। अभी मैं थोड़ा घी डाल रही हूँ, लगभग तीन चम्मच डाल ले रही हूँ। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन घी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसमें मैं थोड़ा सा काजू और बादाम लेकर भून ले रही हूँ, लगभग तीन तीन चम्मच ले ली हूँ। ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे इसमें डाल सकते हैं। ये भी भुन चुका है, इसे भी निकाल लेंगे। अब हम इसी में गोंद को फुला लेंगे। मैं पचास ग्राम गोंद ले रही हूँ, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। किशमिश भी ले सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो, या जो समय से उपलब्ध हो वही डाल लें। गोंद को धीमी आंच में फुलाना है, थोड़ा देर तक इसे भूनेंगे क्योंकि ये अंदर जल्दी पकता नहीं है, थोड़ा टाइम लेता है। फूल तो जाता है पर अंदर कच्चा रह जाता है। धीरे धीरे भूनेंगे। गोंद जोड़ों के दर्द में बहुत फ़ायदा करता है, कमज़ोरी थकान दूर होती है, जोड़ों को मजबूत बनाता है। अगर सर्दियों में आप गोंद का laddu खाएंगे ना, तब दर्द और कमर दर्द से परेशान नहीं होंगे।
शरीर में आराम रहेगा। सेम तरीके से मैं गोंद भून के तैयार कर लूँगी। मैं 50 ग्राम गोंद ली हूँ। आप इसमें कोई भी सामान कम ज़्यादा कर सकते हैं या जो आपको अच्छा लगे वो ले लें। गोंद को भूनने के बाद हम मखाने को भून लेंगे। धीमी आंच पे हल्का कुरकुरा कर लेंगे, बस इतना ही करेंगे। मखाना भी मैं आधा कप ली हूँ, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये थोड़ा कुरकुरा हो जाएगा तो आसानी से पिस जाएगा। धीमी आंच पर ही भूनेंगे और इसे भी निकाल लेंगे। ये भी तैयार हो चुका है। इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करेगा ये लड्डू। अब हम गेहूं के आटा भून लेंगे। अभी घी नहीं डालेंगे, घी बाद में डाल लेंगे। लगभग 200 ग्राम गेहूं के आटा ले लेंगे, एक कप से थोड़ा ज़्यादा ले रही हूँ। तो लगातार चलाते हुए इसे भी धीमी आंच पर भूनेंगे। दो तीन मिनट भूनने के बाद इसमें हम घी डालेंगे। घी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। ऐसा करने से घी भी कम लगता है और आटा अच्छे तरीके से भुन जाता है। इसमें मैं पूरा जितना घी लड्डू में यूज करूँगी लगभग डेढ़ सौ ग्राम। तो तीन चार चम्मच डाल रही हूँ। थोड़ा भून कर फिर तीन चार चम्मच घी डाल लेंगे। अगर आप चाहें तो इतना घी डाल लें कि गेहूं के आटा गीला हो जाए, अगर आपको घी खाना पसंद हो तब। हल्का सा भुन भी गया है, कलर चेंज हो गया है, थोड़ा ब्राउन हो चुका है। फिर से घी डाल ले रही हूँ मैं इसमें। तीन बड़े चम्मच डाल रही हूँ। इतना घी काफ़ी है, क्योंकि जो मैं काजू बादाम भुनी हूँ, गोंद भुनी हूँ, सब घी में भुना है, तो घी काफ़ी पड़ जाएगा इस लड्डू में। तो दो तीन मिनट और भून ले रहे हूँ। आप चाहें तो इसमें बेसन डाल सकते हैं या भुना हुआ चना आता है ना, उसका छिलका उतार के पीस के डाल सकते हैं, जिसे चने के सत्तू बोलते हैं। अब देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आया है। थोड़ा सा घी और डाल ले रही हूँ ताकि लड्डू बनाने में कोई दिक्कत ना हो और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो अच्छे तरीके से मिलाकर मैं इस आटे को निकाल ले रही हूँ। आटा भी बहुत हेल्दी होता है, इसमें मैदा वगैरह ना डालें, बेसन और गेहूं का आटा डाल सकते हैं। तो इसे हम निकाल लेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। इस लड्डू को आप रोज़ सर्दियों में खाएंगे, एक लड्डू खाकर एक गिलास गर्म दूध पिएंगे ना, बहुत ही हेल्दी रहेंगे। थकान, कमजोरी, सर्दी खांसी सब दूर रहेगी। बच्चों को भी खिला सकते हैं। अब हम गुड़ को गला लेंगे। लगभग डेढ़ कप गुड़ ले लिए हैं, 300 ग्राम गुड़ ली हूँ। मीठा थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं। और तीन से चार चम्मच पानी डालेंगे। गुड़ में भी आयरन, कैल्शियम और प्रोटीन पाया जाता है, जो हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो हम गुड़ को धीमी आंच पे गलने देंगे, तब तक हम ये सब ठंडा करके पीस लेंगे। वैसे ठंडा हो चुका है। सबसे पहले काजू बादाम मखाने को दरदरा पीसेंगे, एकदम महीन पाउडर नहीं बनाना है, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा लड्डू को, पाउडर बना लेंगे तो। और अलसी को भी पीस लेंगे, थोड़ा ठंडा करके ही पीसे, दरदरा पीस ली हूँ इसको भी।
और गोंद जो है ना, उसको हम एक कटोरी से दरदरा कर लेंगे, थोड़ा सा छोटा छोटा टुकड़ा कर लेंगे। इसे पीसना नहीं है, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। खाली छोटा टुकड़ा कर लेंगे, एक ही बर्तन में सब डाल लेंगे। गोंद, अलसी और जो ड्राई फ्रूट्स मैं भूनी हूँ सब एक ही में रख लेंगे। इतना बड़ा बड़ा टुकड़ा मैं कर ली हूँ, ठीक है। इसी में मैं इसे भी डाल दे रही हूँ। और एक चम्मच मैं सौंठ पाउडर डालूँगी, जो अदरक को सुखा के बनाते हैं। इसकी तासीर गर्म होती है, सर्दियों में बहुत ही फ़ायदा करता है सौंठ पाउडर। सर्दी खांसी में अगर गुड़ के साथ आप खाएंगे तो खांसी भी नहीं आएगी। पचास ग्राम मैं सूखे नारियल का बुरादा डाल ली हूँ, सब एक ही साथ मिला ले रहा हूँ। नारियल का बुरादा आप चाहें तो गेहूं का आटे के साथ हल्का भून सकते हैं। जब गेहूं का आटा पक जाए ना तो एक से दो मिनट के लिए भून सकते हैं। और ये हमारा गुड़ भी गल के तैयार हो चुका है। धीमी आंच पे थोड़ा सा इसे पकाएंगे, फूलने लगे। अभी सिर्फ गला है बस, इसमें उबाल नहीं आया है। थोड़ा सा अभी एक मिनट और पकाऊंगी। ध्यान दें, जैसे ही गुड़ गल जाए ना, इस तरीके से फूल जाए तो गैस ऑफ कर दें। इसमें मैं गेहूं का आटा और अलसी वगैरह जो मिला कर रखी हूँ सब डाल ले रही हूँ। जैसे ही एक उबाल आ जाए वैसे गैस बंद कर दें, इस बात का ध्यान दें, नहीं तो लड्डू बिल्कुल कड़ा हो जाएगा। तो अब मैं मिला ले रही हूँ एक साथ में सब। और ये लड्डू आप सर्दियों में खाएंगे। इसमें जो मैं सामान डाली हूँ सारे सामान की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसे सर्दियों में खाते हैं। अलसी की भी तासीर गर्म होती है, गुड़ की भी तासीर गर्म होती है, काजू बादाम गर्म होता ही है, तो इसलिए इसे सर्दियों में आप खाएंगे, सर्दी खांसी से बचे रहेंगे। शरीर में और कमर में दर्द नहीं होगी, जोड़ों के दर्द में आराम मिलेगा। इस लड्डू को खाने से शरीर में एनर्जी बढ़ती है, थकान और कमजोरी दूर होती है। अच्छे तरीके से मिलाकर मैं नीचे उतार ले रही हूँ और नीचे उतार कर लड्डू बना लूँगी। अगर ये मिक्स ड्राई हो जाए, सूखा हो जाए, लड्डू ना बने तो एक से दो चम्मच आप और घी डाल सकते हैं। अभी गर्म है, थोड़ा ठंडा हो जाए तब लड्डू बना लेंगे। जब हाथ टच होने लगे ना तब लड्डू बना लें। मैं लड्डू बना ले रही हूँ। लड्डू थोड़ा सा छोटा या बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हैं। छोटा बनाएंगे तभी ठीक रहेगा, क्योंकि सुबह खाली पेट एक लड्डू काफ़ी है। इसे बच्चों को भी खिला सकते हैं। सेम तरीके से मैं लड्डू बना ले रही हूँ। अभी सही बन रहा है, ये मिक्स सूखा नहीं है। अगर मिक्स सूख जाए तो घी को गर्म करके पहले दो चम्मच डालें, फिर लड्डू बनाकर देखें, न बने तब एक चम्मच और डाल लें, एकदम से घी ना डालें। इसमें मैं मावा और दूध नहीं यूज करी हूँ, इसलिए इस लड्डू को दो तीन महीने तक रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। वीडियो पसंद आने पर अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर करें। मैं तोड़ के दिखा रहा हूँ कितना सॉफ्ट लड्डू बना है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ, बहुत ही हेल्दी लड्डू है अलसी का, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। इसे आप बच्चों को और बड़ों को सभी को खिला सकते हैं, हेल्दी लड्डू है।